जो आज हम मानो संसाधन पढ़ेंगे क्लास एर्ट में, है ना मानो संसाधन क्या होती है लोग ही एक रास्ते के सबसे बड़े संसाधन होते हैं प्रकृती के देन केवल उस समय महत्रपूर नहीं होती जब वहार लोगों की उपयोगी होती है लोग अपनी आसकते हैं योग्यता के लिए उस संसाधन को परिवर्तन करके उसको अपनी अपेक्षा कृत बनायाते हैं उससे क्या कहते हैं संसाधन कहते हैं इस प्रकार मानो संसाधन का अंतिम संसाधन ही क्या है संसाधन हैं जो संसाधनों का दिकास करते हैं जैसे कि अभिप संसाधनों की भाती मानों संसाधन विश्व कर समान रुप से विवरन किया जाता है जैसे कि आयू लिंग वा एक दूसरे से भिन्न है उनकी संख्या लक्षन भी बदले जा सकते हैं बदलते हैं जैसे कि चीतर से डायगरम से समझ आ रहा है है ना संसाधन कर रहा है मेरे कक्षा में 30 बच्चे हैं विश्व में सब कम से कम 6 अरब लोग रहते हैं एक अरब से भी कितने सुन्या होते हैं ये संख्या को आप हम कैसे लिखते हैं ये सब की जानकर या मानो निर्मिश से हो सकता है अब है अगला टॉपिक जन संख्या का वित्रन जैसे कि भू प्रिस्ट पर जिस प्रकार के लोग फैले हुए हैं उसे जन संख्या वित्रन का पतिरूप कहते हैं जैसे कि भू प्रिस्ट क्या है हमारा प्रित्वी जहां तक हमारी भूमी है महास्वे विश्व में जन संख्या नब्य परसंट तक बढ़ा हुआ है फैला हुआ है जैसे कि लगभग भू प्रिस्ट मतलब प्रित्वी में हमारे लगभग 30 परसंट भाग का भी निवास करते हैं और विश्वक की जनसंख्या वित्तन अत्यान असामान है कुछ शेत्रां बहुत घने हुए बसे हुए हैं जो साक्सिय चेत्रा उसने कर्टी बन दिया मरिस्तर उच परवर एवां विश्वत्य वनो चेत्र में बहुत कम लोग रहते हैं है ना जबसे विश्वत्वरीत के डक्षिन की अपेक्षा विश्वत्वरीत के उत्तर में बहुत अधिक लोग रहते हैं मतलब बहुत अधिक जनस संख्या निवास करते हैं 20 में कुल जन संख्या का लगभग 3-4 भाग में लोग दो महादीप अप्रिखार रहते हैं और 20 वगे 60% लोग केवल 10 देशों में ही रहते हैं इन सभी देशों को 10 करोर से भी अधिक लोग रहते हैं निवास करते हैं जैसे कि एस्या में डायग्राम स करते हैं यह कितनी रहते हैं ड्याएफ सारे लोग रहते हैं यूड़ोप में गीने चुने 10 कर अब अपरिका में रहते हैं यह अब दक्षिन अम्रीका में रहते हैं नीला यह देखो आधा इधर बटा हुआ है आधा इधर बटा हुआ है अधा इधर बटा हुआ है मध्या यह दक्षिन अमरीका में अब उत्तर अमरीका में रहते हैं उत्तर अमरीका में कौन से रेड देखो चार पाच पीज़ी ही रहते हैं मतलब बहुत जनसंख्या कम है एक भी हिस्सा एक भाग में कोई रहा गया तो बहुत है है ना जैसे कि महादिपोक अनुसार विश्वक की जनसंख्या के बारे में चीत्या के अनुसा दर्साया गया है अब यह डाइगरम भी देखिए आप विश्वक की घनी अबादी वाले देश विश्वक की रूप रेख चीन के बाद सेकंड नमबर है भारत उसका यूसे इंडोनिस्या ब्राजील पाकिस्थान बंगलादेर नाजेरिया रूस एवन जपान में जनसंख्या रिजन है अब है जनसंख्या का घनत्व जनसंख्या घनत्व मतलब है प्रिठ्वी की प्रिष्टे को एक इकाई का सबसे अधिक जनसंख्या काहा है घनत्व दक्षिन मध्य एस्या में निवास करते हैं इसके बाद पूर्वी एस्या और दक्षिन पूरिया एस्या में निवास करते हैं अब देखो जनसंख्या के वित्रें के प्रभावित करने वाले कारत कारत मतलब घटक है ना जैसे कि भ परवत अबमपठारों की तुलना मैदानी भागों में रहना पसंद करते हैं जायुसी बात है हम रहना अच्छी जगह रहना चाहते हैं अच्छी विक्सी थोड़ हमें विकास मिले इस जगह में हम रहना चाहते हैं जैसे के विकास के लिए छेत्र के लिए के खेती वी निर्मार सेवा किर्याओं के लिए उप्युक्त इस्थान गंगा मैदान विस्वा के सबसे अधिक घनी बसी है जिसमें इंडीज आलफास और इमाले जैसी परवत बसी हुए हैं है ना जलवाई लोग समान रूप से जलव हैं हमार उसतर रहा अभी भी कुछ भी तुफान आ सकता है कभी भी कुछ भी हो सकता है इसलिए वहां रहना बहुत कम पसंद करते हैं म्रीदा मतला जमीन उपजाओं मिट्टी के क्रिसी के लिए उप्योगत भूमी प्रदान करती है भारत में गंगा ब्रम्ह पुत्त चीन एवं हम वांग ही चांग जियांग एवं मिश्रमे नील नदी उपजाओं मैदान घने भसे हुए छेत्रा है जैसे जहां उपजाओं जमीन जादा रहेगे वहां जनसंख्या अधिक रहेगी जल लोग उन छेत्रों में रहना ज्यादा प्राष्मिठा देते हैं जहां जल के अवलेनी जल वासानी से उपलब्द हो जाता है जिसमें हम हर सुधाय या उपलब्द कर सकते हैं विस्वकिन अधिये घाटिया घने भसे छेत्रा जबकि मरुस्तर वीरल जनसेंख्या वाले हैं है ना अब हो गया खनीज खनीज ये वाले छेत्न में अधिक बसे हुए रहतने ह हमें हीरे की खाने हैं मध्यपूर्वम तेल की खोज हुआ है इन शेत्रों के लोग में रहने के लिए ज्यादा प्रेजिक किया जाता है अपना आवक अत्यदिक बढ़ाने के लिए हैं ना ये क्या है खनीज के पहला पढ़ लिए बहुभूली कारक में इसलाकृती अब है समाजिक संस्क्रिट है में आर्थिक कारक के नतरकर आर्थिक कारक संस्क्रिक कारक समाजिक कारक आर्थिक कारक के अध्यक शेत्र में रोजगार के असर प्रदाम करना लोगों की बड़ी संख्या में इन शेत्रों की आकर्सित करना और जापान अमरीका भूंबई वा बुंबई दो घनी ब्यासे छेत्रा है संस्क्रिटी का महता भी विस्थान लोगों को अकरसित करता है जैसे वारा नर्सी हो गया एलू सेलम हो गया व्यक्तिन हो गया सिर्टी यह सभी में रहने वाले उधारन है समाजिक कारक अपने ववास स्वास सुईधाय भी चेत्र भी अत्यति धनी बसे हैं जिसमें उधारन के लिए पूरा है जहां सब सुईधाय रहेगे वहाँ जन संक्या अधिक रहेगी जन संक्या परिवर्तन कब हुआ च्छे दसम्लों तीन पर हम चीत्रा के साब से आगे हुआ है मानव इतिहास की लंबिया हो थी में सन अथारा सो में विस्व की जन्षा के देरे बढ़ी और बढ़ी जब से सब बच्चे जन्म लेते गए और सीग रही उनकी मिर्ति भी होती जाती गए ऐसलिए क्यूंकि वहां उची स्वास स्विधाय नहीं थी सभी लोग प्र चास वर्से बार 169 विस्व की जन्संख्या तीन अरब पहुच गये इससे प्राया जन्संख्या विस्वोड कहते हैं ठीक है क्या करते हैं जन्संख्या विस्वोड अचानक ही जन्संख्या में व्रिध्धी होने लगी सन 1909 में 30 वर्से की अधि में कम से कम जन्संख्या रिद्धी के मुख्य कारण खार्द्यापुर्टी और अवसदी के कारण मृत्युदर कम होने लगा है ना जन्मदर अभी तब बहुत अधिक रही उसके अर मृत्युदर कम होते गई इसलिए जन संख्या में रिद्धी हो गई जन्मो के सधानता जन्मदर का आखा गया तो ज शेत्र को विशेश रूप में लोगों को आने जाने का प्रवास कहने लगे जन्म मृत्युद की जन संख्या घनात्व के रूप में प्राकृतिक कारण किया गया और इस देश में जन्मदर की मृत्युदर की बीच में अंतर प्राकृतिक विद्धी धर किया गया और इस च झाल, झाल about that.